Good morning friends, एक बार आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel selection mentor पे। जैसा कि हमने लास्ट क्लास में सिलॉक्स ख़त्म किया था, सिलॉक्स में आइदर और की कंडीशंस देखी थी, पॉसिबिलिटीज़ देखी थी, क्वेश्चंस देखे थे। तो लास्ट क्लास के अंदर मेरा मैंने जब ये चेक किया आप लोगों का रिस्पॉन्स कैसा आ रहा है, तो मुझे ऐसा लगा शायद आप लोगों को थ्योरी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी आप लोग ये सब चीज़ें पढ़ के आ चुके हैं। तो मैंने ये डिसाइड किया है कि अब जो भी टॉपिक हम करेंगे हम केवल उसके क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। जितने भी क्वेश्चंस हम उसके सॉल्व कर सकते हैं हम उस पर्टिकुलर टॉपिक के केवल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, हम उसकी थ्योरी नहीं पढ़ेंगे। क्योंकि REASONING में मैंने जब आपको अभी सिलोजिज्म पढ़ाया था तो सिलोजिज्म में मैंने दोनों ही चैप्टर में आपको थ्योरी पढ़ाई थी। I think मुझे ऐसा लग रहा था कि आपको शायद थ्योरी की नीड हो, लेकिन मेरे हिसाब से मुझे नहीं लगता कि आपको थ्योरी की नीड है जैसा कि आपका रिस्पॉन्स आया है, ठीक है। तो आज की क्लास में मैं फिर से ट्राई करना चाह रहा हूँ कि INEQUALITY जो आज हम पढ़ेंगे, इस INEQUALITY की क्लास के अंदर हम थ्योरी नहीं पढ़ेंगे, डायरेक्टली इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। जो क्वेश्चंस की वैरायटी होंगी वो देखेंगे कि किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि एग्जाम कौन कंडक्ट करा रहा है हमारे पास, एग्जाम I B P S conduct करा रहा है। इसलिए यहाँ पे मैं जो क्वेश्चंस लेके आया हूँ वो I B P S P O वाले लेके आया हूँ, जो थोड़े अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, ठीक है। एग्जामिनेशंस के अंदर अगर उस लेवल के क्वेश्चन आते हैं तो fci में आप इजीली उन क्वेश्चंस को fci मेंस में कर सकते हैं। यहाँ तक बात क्लियर है? चलिए अब हम थ्योरी की बिल्कुल भी डिस्कशन नहीं करेंगे। हाँ, क्वेश्चन जब भी अब हमारे सामने आएगा तो उस क्वेश्चन के अंदर ही हम थोड़ी थ्योरी का थोड़ा सा पार्ट देख लेंगे कि किस तरीके से क्या क्वेश्चन में पूछा जाएगा, कितने तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे ये भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज का लेक्चर। टोटल पच्चीस क्वेश्चंस हम यहाँ देखेंगे। देखते हैं यहाँ पे नंबर वन क्वेश्चन। अच्छा, ये जो कैटेगरी का क्वेश्चन होता है ये category number type number one है, ठीक है। इजी क्वेश्चन हमारे पास लास्ट में है, हम इसका एक बार पैटर्न देख लेते हैं, फिर इसके क्वेश्चन चाहे हम बाद में कर लेंगे। इसका पैटर्न देखना पहले बहुत ज़रूरी है। ये कोडिंग INEQUALITY कहलाती है, इसको हम कहते हैं कोडिंग या कोडेड INEQUALITY. इसको हम बोलते हैं कोडेड INEQUALITY. कोडेड INEQUALITY होती है कि INEQUALITY आपको पता होगी I think मेरे हिसाब से REASONING में INEQUALITY क्या होती है। INEQUALITY REASONING के अंदर होती है जब हम कंपैरिजन करते हैं किन्हीं भी चीज़ों का, किन्हीं भी दो चीज़ या दो से ज़्यादा चीज़ों का जब कंपैरिजन किया जाता है तो उनमें से कौन सा बड़ा है, यानी कि कौन सा स्मॉल है, कौन सा इक्वल है, और कौन सा लार्ज है या बिग है, जो भी आप कहना चाहो। तो उस बेसिस पे हम ये पता लगाते हैं कि इनमें से क्या होगा। That is called inequality. जहां पे किसकी बात की जाती है, इक्वलिटी की, उसे इनइक्वलिटी कहा जाता है। बेसिकली यहाँ पे तीन तरह के सिंबल चलते हैं। पहला होता है हमारे पास में ग्रेटर का, दूसरा होता है हमारे पास में स्मॉल का, और तीसरा होता है हमारे पास में इक्वल का। तो ये तीन तरह के सिंबल हमारे पास में यहाँ चलते हैं जब भी हम इनइक्वलिटी की बात करते हैं तो। और इन्हीं तीन सिंबल से मिलके दो नए सिंबल क्रिएट किए जाते हैं जिन्हें बोला जाता है ग्रेटर के साथ इक्वल यानी ग्रेटर इक्वल, और स्मॉल के साथ इक्वल यानी कि स्मॉल इक्वल। तो अगर ये पांच सिंबल मुझे पता हैं तो यहां से डायरेक्टली मैं अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता हूं। अच्छा, इन सब चीज़ों के बारे में I think आपको पता होगा कि ये पांच चीज़ें क्या हैं, इनका यूज़ कैसे करना है, ये अब हम यहाँ अपने क्वेश्चन के अंदर चेक करेंगे, जो कि इम्पोर्टेंट है हमारे लिए कि क्या क्या चीज़ें हम यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर चेक करने वाले हैं। यहाँ तक I think मेरे हिसाब से क्लियर होगा आप सभी को। तो आगे आते हैं हमारे क्वेश्चन के ऊपर। देखिए, इसको कोडेड इनइक्वलिटी कहते हैं और ये एग्जामिनर का बहुत फेवरेट होता है। ज़्यादातर एग्जाम में वो इस तरह का क्वेश्चन देता है अगर उसे अच्छे लेवल का क्वेश्चन देना है तो। ठीक है, तो कोडेड इनइक्वलिटी में होता क्या है, कोडेड इनइक्वलिटी में आपको डायरेक्टली आपके पास सिंबल्स नहीं दिए जाते, मतलब डायरेक्टली आपको ये साइन नहीं देगा। वो जो साइन अभी हमने डिस्कस किए हैं ये साइन डायरेक्टली नहीं देगा, स्मॉल इक्वल और लार्ज या ग्रेटर वाला। वो क्या करेगा, इनको रिप्रेजेंट कर देगा किसी पर्टिकुलर कोड से, जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है, वो किसी पर्टिकुलर कोड से इनको रिप्रेजेंट करेगा, जो कि या तो स्मॉल को बताएंगे या ग्रेटर को बताएंगे या ग्रेटर इक्वल को बताएंगे या स्मॉल इक्वल को बताएंगे। ठीक है, तो इसके लिए हम एक चार्ट प्रिपेयर करते हैं। इस पर्टिकुलर कोडेड इनइक्वलिटी के लिए हम एक चार्ट प्रिपेयर करते हैं और उस चार्ट को किस तरीके से देखते हैं, ये देखिए, यहाँ हम एक चार्ट बना लेते हैं या एक कहें तो टेबल बना लेते हैं। हम उस टेबल के बेसिस पे ही क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और उसको अपने कॉपी पेपर कॉपी पे या फिर जो भी पेपर आपको मिले उस पे बना जरूर लीजिएगा। देखिए, ये हमारे पास में एक टेबल हो गई। यहाँ पे हमने अभी अभी टोटल पांच तरह के साइन देखे थे। पहला देखा था ग्रेटर का, दूसरा देखा था स्मॉल का, तीसरा देखा था ग्रेटर इक्वल का, चौथा देखा था स्मॉल इक्वल का और पांचवा देखा था इक्वल का। यही पांच साइन यहाँ पे दिए हुए हैं, उनका रिप्रेजेंटेशन हमें देखना है। देखिए इसने किस तरीके से दिया है। यदि मैं पहले सिंबल की बात करता हूं तो P copyright Q लिखा हुआ है यहाँ पे, जिसका मीन्स क्या है, जिसका मीन्स है कि P is not small than Q। इसका मतलब क्या है कि P Q से छोटा नहीं है। अगर P Q से छोटा नहीं है तो या तो P Q से बड़ा होगा या फिर P Q के बराबर होगा। यही मतलब निकल रहा है ना इस लाइन का। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि P Q से छोटा बराबर होगा।
सॉरी स्मॉल नहीं है ना, P is not smaller than Q, तो यहाँ पे P Q से क्या होगा, बड़ा होगा, या फिर P Q के क्या होगा, बराबर होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि P Q से या तो बड़ा होगा या बराबर होगा। तो यानी कि ये जो सिंबल है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, बड़ा बराबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ग्रेटर इक्वल को रिप्रेजेंट कर रहा है। कौन, कॉपीराइट। तो जब भी हम कॉपीराइट की यहाँ पे कहीं पे भी बात करेंगे, ये देखो जैसे यहाँ कॉपीराइट की हमने बात करी है तो उसको किससे रिप्रेजेंट करके दिखाएंगे, ग्रेटर इक्वल से, क्योंकि उसने साफ साफ कहा है कि P copyright Q में P is not smaller than Q। Second, P star Q, जब मैं P star Q की बात करता हूं तो उसका मतलब होता है P is not greater than Q। अभी अभी बात करी उसका जस्ट उल्टा हो गया कि P अगर बड़ा नहीं है तो क्या होगा, तो P छोटा होगा या तो Q से, या फिर P Q के बराबर होगा, जिसका की मतलब होगा कि P Q से छोटा बराबर होगा। और इसके लिए सिंबल क्या है, स्टार। तो हमारे पास यहाँ पे छोटे बराबर के लिए हमने सिंबल क्या यूज कर लिया, स्टार। ये हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हम डायरेक्टली सिंबल से क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे, हमें उसके साइन चाहिए पड़ेंगे, ठीक है। तीसरा, P at the rate Q, जब मैं P at the rate Q की बात करता हूं तो P at the rate Q का मतलब क्या होगा कि P is neither greater, इसका मतलब ना तो P बड़ा है, than nor equal to Q, मतलब P Q से ना तो बड़ा है और ना ही उसके बराबर है। इसका मतलब ये हुआ कि P यदि Q से बड़ा भी नहीं है, P Q के बराबर भी नहीं है, तो डेफिनेट सी बात है कि P Q से क्या होगा, छोटा होगा। बड़ा बराबर नहीं है तो छोटा होगा। और P यदि Q से छोटा है तो छोटे के लिए, ये छोटा का साइन है, स्मॉल का साइन है, तो स्मॉल के लिए हम क्या यूज करते हैं, एट the rate use करते हैं। I think यहां तक आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, बात किसकी की जाती है, P dollar Q की बात की जा रही है। तो P dollar Q का क्या मतलब है, P is neither small, मतलब P small भी नहीं है और ना ही बराबर है Q से, तो स्मॉल नहीं है बराबर नहीं है, तो P Q से क्या होगा, बड़ा हो जाएगा। तो ग्रेटर के लिए क्या साइन यूज में आ रहा है, डॉलर यूज में आ रहा है। यहां तक क्लियर है। और आखिरी वाला मेरे हिसाब से आप सब समझ ही गए होंगे कि परसेंटेज का मतलब क्या है, ना तो बड़ा है ना ही छोटा है, तो इसका मतलब क्या है, जब बड़ा और छोटा दोनों नहीं है तो क्या होगा, बराबर होगा। तो ये बराबर किसको रिप्रेजेंट कर दे रहा है, इक्वल को, सॉरी बराबर किसको रिप्रेजेंट कर दे रहा है, परसेंटेज को रिप्रेजेंट कर दे रहा है। तो ये हमारे पास में एक टेबल आई है और आपको इस टेबल को अपने माइंड में रखना है और अपनी कॉपी में भी लिख लेना है, ठीक है, क्योंकि एग्जाम के अंदर इसी टेबल के बेसिस पे आप क्वेश्चन करोगे। हो सकता है इन सारे साइन के लिए अभी जो सिंबल आ रहे हैं वहां ये सिंबल ना आए, वहां कुछ और सिंबल आपको यहाँ पे दे दे कॉपीराइट वगैरह की जगह, तो उस टाइम पे उन सिंबल्स को यहाँ लिख देना है बस, बाकी और कोई चेंजेस नहीं होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन पे आते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर वन की यदि मैं यहाँ बात करता हूं तो क्वेश्चन नंबर वन के अंदर मेरे पास स्टेटमेंट दिया हुआ है मुझे, जिसके अंदर यहाँ पे सिंबल्स दिए हुए हैं। अब देखो मेरे को एलिमेंट्स को कनेक्ट करना है। आप अगर यहाँ कनेक्शन देख पा रहे हो तो J K K T T N N R, बात समझ में आ रही है? तो मेरे को ये कॉमा लगाने की जरूरत ही नहीं है। ये कॉमा क्या बता रहा है कि ये सारे स्टेटमेंट अलग अलग हैं, ये एक अलग स्टेटमेंट है, ये एक अलग है, ये एक अलग है। लेकिन मुझे क्या बताओ, क्या ये अलग हैं? बिल्कुल भी नहीं है, ये तो इंटरलिंक्ड है। के की जगह के है, टी की जगह टी है, एन की जगह एन है। इसका मतलब मैं चाहूं तो इसको कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकता हूं कि J dollar K star T at the rate N copyright R. तो ये जो बन गया मेरे पास में, ये डायरेक्टली मैंने इससे निकाल के बना लिया। रीजन क्या है बनाने का कि जब मैं क्वेश्चन सॉल्व करूं तो मुझे एक कंटिन्यूटी मिलनी जरूरी है, ताकि मैं ये बता सकूं कि यहाँ पे जे के से बड़ा है, छोटा है या बराबर है। ठीक है, ऐसे ही आगे वाले एलिमेंट्स के लिए। यहां तक बात सबको समझ में आ रही है? अब देखो, या तो आप एक काम करो कि पहले ये बनाया, अब इससे साइन वाले फॉर्म में बनाओ, ये सिंबल लिखे ना, इससे साइन वाली फॉर्म में बनाओ, या फिर एक काम करो कि वो ना बना करके डायरेक्टली इन सिंबल्स और यहाँ पे आप माइंड के अंदर कंपैरिजन करो, इस पूरे टेबल और इसके बीच में माइंड के अंदर कंपैरिजन करो, उससे आपका टाइम बचेगा। आपको यही सीखना है, क्योंकि अगर आप हर चीज के लिए साइन फॉर्म लिखने लगोगे तो आपको बहुत टाइम लग जाएगा। इसलिए आपको ये वाली फॉर्मेट अपने माइंड में करनी है। देखो मैं करके बताता हूँ कैसे। जैसे पहला कंक्लूजन आपको दिया है जी जे डॉलर टी। सबसे पहले मुझे देखना है कि जे और टी है कहाँ। ये जे और टी है, अगर ये जे से लेकर के टी है तो इनके बीच में दो ही सिंबल आ रहे हैं, एक कौन सा आ रहा है, डॉलर का सिंबल आ रहा है और एक स्टार का आ रहा है, आ रहा है इन दोनों के बीच में। अब बस ये चेक करो कि डॉलर और स्टार शो किसको करते हैं। तो देखो डॉलर शो करता है ग्रेटर को और स्टार किसको शो करता है, लेस देन इक्वल को। तो मुझे एक बात बताओ, जब जे और टी की मैं बात कर रहा हूं तो इस तरफ तो आ रहा है ग्रेटर और के से टी की तरफ आ रहा है लेस देन इक्वल। हमेशा ध्यान रखना, जब तक कि सेम डायरेक्शन वाले आपके पास साइन नहीं आएंगे तब तक आप कंपैरिजन नहीं कर सकते। एक एग्जांपल देके यहां बता देता हूं मैं आपको कि जैसे मैंने लिखा A is greater than B और B is greater than equals to C, ये लिखा हुआ है, ये सेम डायरेक्शन साइन है कि नहीं, दोनों तरफ बड़ा वाला साइन आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि यदि ए बी से बड़ा है, बी सी से बड़ा बराबर है, इसका मतलब क्या हुआ, ए सी से क्या होगा, बड़ा होगा, ए सी से क्या होगा, बड़ा होगा। अब आप कहोगे कि सर बराबर भी तो हो सकता है, तो बराबर क्यों नहीं होगा, क्योंकि बराबर बी और सी के केस में हो सकता है, लेकिन ए बी से भी बड़ा है, इसका मतलब सी से डेफिनेट सी बात है कि बराबर तो कभी नहीं होगा, हमेशा क्या ही होगा, बड़ा ही होगा। बात समझ में आ रही है? लेकिन इस कंडीशन के अंदर जब मैं जे के टी की बात करता हूं तो जे के टी के केस के अंदर क्या हो रहा है, जे बड़ा तो है के से, लेकिन के किससे छोटा बराबर है, टी से। इसका मतलब क्या हुआ कि के दोनों से ही छोटा है, के जे से भी छोटा है और के टी से भी छोटा है। और जे और टी को मैं कंपेयर क्यों नहीं कर सकता, क्योंकि जे और टी के बारे में मुझे इंफॉर्मेशन पता ही नहीं है। जब मैं इसको बना के देखूंगा तो कुछ ऐसे बना सकता हूं क्या, देखना, जैसे मैंने जे को बनाया, ये J is greater than K, ये बना सकता हूं मैं। अगर ये जे है और ये के है तो J is greater than K बना सकता हूं मैं। और के टी से छोटा है तो अगर के टी से छोटा है तो संभावनाएं देखो क्या क्या बन सकती हैं। यदि के टी के बराबर हो गया तब तो टी मैं ऐसे बना दूंगा यहां तक, और इस वाले केस के लिए जो है, इस वाले केस के लिए जो है जे जो है टी से क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। लेकिन एक केस ये भी तो है कि के टी से छोटा है तो उस कंडीशन में टी इतना बड़ा भी तो हो सकता है कि वो जे से भी ऊपर निकल जाए। तो इसका मतलब कंपैरिजन में नहीं कर पा रहा, और यदि मैं इनके बीच में कंपैरिजन नहीं कर पा रहा हूं तो इसका कहने का साफ साफ मतलब है कि जे डॉलर टी क्या हो गया, गलत। ये बिल्कुल सिलॉक्स की तरह चलता है, डेफिनेट होते हैं ये। आपको ये चेक करना होता है क्या कि हमेशा जे टी से डॉलर के साथ कनेक्शन रखेगा या फिर नहीं रखेगा। तो देखो नहीं रखेगा क्योंकि यहाँ पे बड़ा और छोटा दोनों साइन आ रहे हैं। हमेशा दिमाग में ये रख लेना, जब भी दो एलिमेंट्स के बीच में, जैसे मैंने लिखा ए ग्रेटर देन बी और लेस देन सी, जब ऐसी कोई सिचुएशन आ जाए जहां पे दोनों कैटेगरी के साइन आ रहे हो, ग्रेटर फैमिली का साइन भी आ रहा हो और लेस फैमिली का साइन भी आ रहा हो, तो यहाँ पे मैं ए और सी को कंपेयर नहीं करा सकता, नो कंपैरिजन। बात समझ में आ रही है? ए और सी के बीच में नो कंपैरिजन। रीजन क्या है उसका? क्योंकि यहाँ दोनों फैमिली के साइन आ गए तो मैं नहीं बता सकता ए और सी में से कौन सा बड़ा होगा और कौन सा छोटा होगा। यहाँ तक कि I think मेरे को लगता है आपको बात क्लियर होनी चाहिए। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। जब मैं नेक्स्ट पे चलता हूं तो यहां से मुझे दिख रहा है आर और टी। आप मुझे बताएंगे कि आर और टी में क्या स्टार, स्टार का मतलब क्या है, लेस देन इक्वल्स टू, इसका मतलब क्या आर टी से छोटा बराबर है? ये आप मुझे देख के बताओगे ऊपर जल्दी से कि क्या आर टी से छोटा बराबर है। तो हमें यही चीज यहाँ चेक करनी है कि आर टी से छोटा बराबर है या फिर नहीं है। चलिए देखते हैं आर टी से छोटा बराबर है या नहीं। तो देखो आर और टी को सबसे पहले हम किसको पकड़ेंगे, आर और टी को सबसे पहले हम यहाँ पकड़ेंगे। तो जब मैं आर और टी को यहाँ देखूंगा तो मेरे पास में आर और टी का जो कनेक्शन है वो ये रहा, दिख रहा है। यहां हम आर से टी जाना चाह रहे हैं और यहां वो टी से आर आ रहा है। कोई दिक्कत नहीं है, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, आप टी से आर ही चलो, आप टी से आर ही चलो, बाद में उसे कन्वर्ट कर देंगे। कैसे? जैसे मैंने कहा ए बी से बड़ा है तो इसको उल्टा करके मैं ये भी तो लिख सकता हूं कि बी ए से क्या है, छोटा है। बात समझ में आ रही है?
जिनको नहीं समझ में आ रहा उनके लिए केवल एक ही कंडीशन आ रही है कि उन्हें थ्योरी नहीं पता इसकी, ठीक है। मेरे हिसाब से आप सभी को समझ में आना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी आप पेपर दे चुके हो प्रीलिम्स का, ठीक है। चलिए, और आप मेंस में क्वालिफाई हुए हो, मतलब मैं ये सोच के चल रहा हूं अब कि अब आपको थ्योरी क्लियर है, मेरे को सीधे क्वेश्चंस कराने हैं। नेक्स्ट आते हैं जरा, टी से लेकर के आर की बात की जा रही है, तो टी और आर के बीच में एट the rate और कॉपीराइट का साइन आ रहा है, आ रहा है नहीं आ रहा? तो अब आपको एट the rate और कॉपीराइट देखना है। मुझे यहीं से देख के बताओ क्या मेरे को इसे सही करना चाहिए या गलत। कॉपीराइट का मतलब है बड़ा बराबर, और बड़ा बराबर के साथ में जो दूसरा साइन आ रहा है वो है छोटा। तो आपको यहाँ पे एक चीज दिख गई कि जब मैं टी से लेकर के आर तक का ये बनाऊंगा तो कुछ ऐसे बनाऊंगा, T at the rate N का मतलब टी छोटा है किससे, टी छोटा है किससे, एन से, और एन कॉपीराइट are का मतलब एन बड़ा बराबर है किससे, आर से। ये बनाऊंगा ना मैं, तो मैं क्या इसको कंपेयर कर पाऊंगा? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि यहाँ पे लेस की फैमिली आ गई और यहाँ पे ग्रेटर की फैमिली आ गई। इसका मतलब टी और आर को कंपेयर नहीं कराया जा सकता, इसका मतलब ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। बात समझ में आ रही है? केवल मैं यही वाला क्वेश्चन बताऊंगा, अगले क्वेश्चन से हम स्मूथली आगे बढ़ेंगे, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है एन जो है और एन और के के बीच का जो रिलेशन है ये यहाँ पे दिया हुआ है। तो जब मैं एन और के के बीच के रिलेशन को यहाँ चेक करूंगा तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कि एन और के है कहाँ पे हमारे पास। तो मैं फिर से बना देता हूँ, ये रहे हमारे पास में एन और के, अगर आपको दिख रहा हो तो एन और के मुझे यहाँ दिख रहे हैं। मैं इसको यहाँ ऊपर बना देता हूँ और उल्टी फॉर्म में दिख रहे हैं, एन से के नहीं दिख रहा, के से एन दिख रहा है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? तो के से एन क्या दिख रहा है, के स्टार टी और T at the rate N, ये दिख रहा है हमें। और जब ये दिख रहा है तो जरा ये चेक कर लो कि स्टार और एट the rate के बीच के रिलेशन क्या है। तो देखो स्टार का मतलब है छोटा बराबर और एट the rate का मतलब भी है छोटा, इसका मतलब ये स्मॉल वाली फैमिली के मेंबर हैं दोनों, मतलब ये कंपेयर हो सकते हैं डेफिनेटली। तो इसको क्या कंपेयर करना है, स्टार का मतलब क्या लिखा हमने, छोटा बराबर। स्टार का मतलब क्या है, छोटा बराबर। तो के छोटा बराबर है टी से और T at the rate, at the rate का मतलब छोटा, टी छोटा है एन से। अभी अभी बताया था ना आपको मैंने ए बी सी के फॉर्म में। तो जब के टी से छोटा है, मैं केवल फर्स्ट फॉर्म लेके चलता हूं, के टी के बराबर होगा तब भी वो एन से छोटा होगा। क्यों? इसकी दो सिचुएशन बना सकता हूं मैं। देखो इसकी पहली सिचुएशन तो मैं ये बना सकता हूं कि के टी से छोटा हो और टी एन से छोटा हो, बन सकती है, और दूसरी बन सकती है कि के टी के बराबर हो और टी एन से छोटा हो। तो मुझे एक बात बताओ, क्या दोनों ही केस का आंसर ये नहीं बन जाएगा कि के किससे छोटा है, के एन से छोटा है? बनेगा नहीं बनेगा? क्योंकि अगर के टी के बराबर है तब भी वो एन से छोटा है, और के अगर टी से भी छोटा हो गया और टी एन से छोटा है तो डेफिनेट सी बात है कि के एन से छोटा हो जाएगा।
यहां तक क्लियर है सबको कि के एन से छोटा होगा, लेकिन एग्जाम में ऐसे नहीं लिखा आएगा के एन से छोटा है। अब मुझे तो बस आप इतना बता दो, क्या आपके कंक्लूजन में के से लेकर के एन का रिलेशन पूछा है या एन से लेकर के के का रिलेशन? एन से लेकर के के का रिलेशन पूछा है ना, और जब उसने आपसे एन से लेकर के के का रिलेशन पूछा है तो आपको इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा। और आप इसको कन्वर्ट कैसे करोगे? जब एन के आपके पास में एन से छोटा है, जब के एन से छोटा है तो एन के से क्या होगा? बड़ा होगा। एक ही बात है ना दोनों। तो अब आपको ये आंसर सिंबल फॉर्म में देना है, एन के से बड़ा है, और बड़े का सिंबल क्या यूज करते हैं हम? डॉलर यूज करते हैं। इसका मतलब N dollar K definitely right है। I think मेरे हिसाब से सबको ये बात समझ में आ गई होगी कि अभी हम क्या कर रहे हैं। यहां तक क्लियर है सबको? चलिए फिर नेक्स्ट फोर्थ नंबर के ऑप्शन पे या कंक्लूजन पे हम चलते हैं। लिखा हुआ है आर स्टार के। क्या लिखा हुआ है? आर स्टार के। तो सबसे पहले आपको यही पकड़ना है कि आर स्टार के के अंदर कहाँ पे आर मौजूद है और कहाँ पे के मौजूद है मेरे पास में। तो देखो जरा, हम सबसे पहले यदि चेक करते हैं तो मेरे पास में आर कहाँ मौजूद है, ये रहा आर और ये रहा के, लेकिन उल्टे फॉर्म में चल रहा है। हमसे आर से के पूछा है, ये के से आर बता रहा है। कोई दिक्कत नहीं, हम के से आर ही निकालेंगे, लेकिन फिर बाद में उसको अपोजिट कर देंगे, ठीक है। अब बस क्या करना है, देखो जल्दी जल्दी क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं। के और आर के बीच में तीन सिंबल हैं, स्टार है, एट the rate है, कॉपीराइट है। ये चेक कर लो कहीं इसमें अपोजिट डायरेक्शन के साइन तो नहीं आ रहे। Star, at the rate, copyright. तो स्टार का मतलब क्या होता है? स्मॉल इक्वल, मतलब स्मॉल की फैमिली का है। एट the rate का मतलब क्या होता है? स्मॉल, ये भी स्मॉल की फैमिली का है, मतलब ये दोनों तो स्मॉल की फैमिली के हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कॉपीराइट का मतलब क्या होता है? ग्रेटर, मतलब ये ग्रेटर की फैमिली का है। इसका मतलब मैं के से एन का रिलेशन नहीं कर सकता, इसका मतलब चौथा वाला जो ऑप्शन है वो गलत हो जाएगा। इसको मैं बना के भी दिखा सकता हूं। देखो के स्टार, स्टार का मतलब less than equals to T, at the rate का मतलब लेस देन एन, कॉपीराइट का मतलब greater than equals to R. मुझे देख के बताओ कि आप यहाँ कंपेयर कर पाओगे? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि ये ग्रेटर की फैमिली का आ गया, ये दोनों स्मॉल की फैमिली के आ गए। तो जब दो एलिमेंट के बीच में ग्रेटर और स्मॉल दोनों की फैमिली के एलिमेंट आ जाते हैं तो वो कंपेयर नहीं होते। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number E, only fourth, sorry option number D, only third is right या ओनली थर्ड is true, ये हमारा आंसर हो जाएगा। यहां तक मेरे हिसाब से सबको बात क्लियर होनी चाहिए, और अगर क्लियर है तो फिर हम आगे बढ़ते हैं और आगे वापस इसको, ये सेम क्वेश्चन है, देखते हैं फटाफट से कि ये क्वेश्चन कैसे होगा। पॉज करके इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे। मुझे लगता है आपने पॉज करके ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया होगा, तो मैं ये क्वेश्चन आपको बता देता हूं कैसे होगा।
चलिए सॉल्व करते हैं। सबसे पहले ये जो दिया हुआ है, वापस अगर आप चाहें तो यहाँ W W R R M M, मतलब अभी तक हम इजी फॉर्म पढ़ रहे हैं कोडिंग की, टफ नहीं है। टफ होता तो ये इस ऑर्डर में नहीं देता वो। और फटाक से हम इसका बना लेते हैं। जब हम जल्दी से बनाएंगे तो इसको कैसे करेंगे, F percentage W copyright R at the rate M dollar D, यही करेंगे। और जब हम ये करेंगे तो हमें बस अब सिंबल्स चेक करने हैं। देखो पहला क्या कह रहा है, फर्स्ट कह रहा है D at the rate R, तो डी से आर चलते हैं पहले। तो डी से आर तो नहीं है, आर से डी है, कोई दिक्कत नहीं है, हम आर से डी चलते हैं पहले। अगर हम आर से डी चलेंगे तो इनके बीच के सिंबल्स चेक कर लो। At the rate, at the rate जिसका मतलब होता है छोटा, कोई दिक्कत नहीं। डॉलर, डॉलर जिसका मतलब होता है बड़ा, क्या हुआ कि आर और डी के बीच में रिलेशन देखना ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आर और डी के बीच में छोटा और बड़ा दोनों तरह के साइन आ गए हैं। तो जब छोटा और बड़ा दोनों तरह के साइन are और डी के बीच में आ चुके हैं तो इनके कंपैरिजन नहीं हो सकते, तो इसका आंसर डेफिनेटली राइट तो कभी भी नहीं होता। और एक इंपॉर्टेंट चीज, INEQUALITY के अंदर कभी भी पॉसिबिलिटी का केस देखने को नहीं मिलेगा। यहां तक की बात सबको क्लियर होनी चाहिए। बहुत अच्छे, चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में एम से लेकर के एफ। तो क्या मैं एम से एफ पे जा सकता हूं? बिल्कुल जा सकता हूं, लेकिन हमारी सीरीज के अंदर हम एम से एफ पे नहीं जाएंगे, हम जाएंगे एफ से एम पे। ये दिख रहा होगा आपको एफ से एम का साइन, यहां से यहां तक का। अब बस आपको कुछ नहीं करना, आपको एफ और एम के बीच में आने वाले सिंबल्स देखने हैं। तो देखो एफ और एम के बीच में आने वाले सिंबल में एक तो परसेंटेज है जिसका कि मतलब होता है मेरे पास इक्वल, इसका मतलब इसका कोई यूज नहीं है, क्योंकि जब किन्हीं दो एलिमेंट के बीच में इक्वल आ जाता है तो वो दोनों एलिमेंट से सेम ट्रीट करते हैं। मतलब यहाँ एफ और डब्ल्यू में कोई अंतर नहीं है, दोनों बराबर हैं। इसका मतलब एफ की जगह डब्ल्यू लिख सकता हूं और डब्ल्यू की जगह एफ लिख सकता हूं। क्लियर है? तो परसेंटेज पता लग गया। आपको आता है कॉपीराइट पे। तो जब मैं कॉपीराइट पे आऊंगा तो कॉपीराइट का मतलब होता है बड़ा बराबर, ठीक है। और अगर आपको दिख रहा हो हमें कहां से कहां तक जाना है, हमें जाना है एम से एफ, या अभी हमारी सीरीज के अकॉर्डिंग एफ से एम जाना है। तो जब मैं एफ से एम की तरफ जाऊंगा तो आपको दिख रहा है कि एफ से एम के बीच में मेरे पास में जो सिंबल आ रहे हैं ये तीन हैं, और इन तीन के जो साइन है वो छोटे वाला भी आ गया, बड़ा वाला भी आ गया। इसका मतलब ये हो गया हमारे पास में कि मैं इसको भी कंपेयर नहीं कर सकता, और यदि मैं इसको भी कंपेयर नहीं कर सकता तो ये भी डेफिनेट राइट कभी भी नहीं होगा। समझ पा रहे हैं क्वेश्चन को किस तरीके से अप्रोच करना है? हमें पूरा क्वेश्चन नहीं करना कि उतार के निकाल रहे फाइनल कंक्लूजन तक जा रहे हैं, बिल्कुल नहीं। हमें सिंबॉलिक फॉर्म में ही क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करनी चाहिए और पड़ेगी भी, क्योंकि टाइम कम होगा।
ठीक है, थर्ड पे आते हैं। थर्ड दिया हुआ है R at the rate D. जब मैं R at the rate D करूंगा तो जरा चेक करते हैं मेरे सिंबल में, यहाँ पे ऊपर जो सिंबॉलिक फॉर्म है उसमें आर और डी के बीच का रिलेशन क्या है। ये अभी अभी हमने आर और डी के बीच का रिलेशन देखा था और वो कंपैरिजन नहीं कर सकते थे हम आर और डी के बीच में, क्योंकि क्या था, एक छोटा था एक बड़ा था। इसका मतलब ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। अब इसको थोड़ी देर के लिए अपने हाथ में रखना, मैं समझाऊंगा क्यों हाथ में रखना है। वैसे तो आप समझ जाने चाहिए हो, क्योंकि अभी अभी हम प्रीवियस प्रीवियस चैप्टर लॉक्स का पढ़ के आए हैं। जब एलिमेंट सेम होता है, दोनों कंक्लूजन गलत होते हैं, तो एक ही चीज देखी जाती है, बस दो कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, तीसरी चीज देखनी बची है, वो अभी हम देख लेंगे। ठीक है, चौथे पे आते हैं। जब तक हम अगर आर से एफ की तरफ जाते हैं तो ये देखो आर से एफ के बीच में बस इतना सा रिलेशन है। अब ये इंपॉर्टेंट चीज आ गई। अब जब मैं आर से एफ के रिलेशन की बात कर रहा हूं, मतलब यहां से केवल यहां तक की बात कर रहा हूं, तो मैं इसको अलग से बना लेता हूं क्योंकि ये मुझे आपको समझाना पड़ेगा। F percentage W copyright R, जब मैं इसकी बात करूंगा ना तो इसको मैं जब बनाऊंगा लिख कर के साइन फॉर्म में, तो मैं क्या लिखूंगा, F बराबर है W के और W छोटा बराबर है R से, यही लिखूंगा ना इसको मैं। और जब मैं इसको ये लिखूंगा तो आपको दिख रहा है कि अगर मैं F की जगह W और W की जगह F लिख दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो मैं एक काम करता हूं ना, इस F को यहां से हटाता हूं और इसको कुछ इस तरीके से लिख लेता हूं कि F बड़ा बराबर है R से, लिख सकता हूं ना। और जब मैं F बड़ा बराबर है R से लिख सकता हूं तो हमसे क्या एफ आर पूछा है? बिल्कुल नहीं, हमसे आर एफ पूछा है ना। तो हम क्या करेंगे, F यदि R से बड़ा बराबर है तो आर एफ से क्या होगा, छोटा बराबर होगा। होगा कि नहीं होगा? और होगा तो इसका सिंबल क्या होगा, तो छोटे बराबर का सिंबल क्या होता है, स्टार होता है। बात समझ में आ गई? मतलब फोर्थ वाला जो है वो बिल्कुल सही होगा। ये सारा काम आपको दिमाग में करना है, मैं करके इसलिए बता रहा हूं, यदि किसी को नहीं समझ में आए तो वो इस तरीके से देख सकता है। ठीक है, क्लियर है सब लोगों को। अब आते हैं पहला और तीसरा। देखो एलिमेंट कौन से हैं, डी और आर, ऑर्डर से फर्क नहीं पड़ता। एलिमेंट कौन से हैं, डी और आर। दोनों कंक्लूजन क्या है, गलत है। INEQUALITY सिलॉक्स जैसे चलती है काफी हद तक। अब दोनों जगह एट the rate आ रहा है, बोले सर एट the rate आ रहा है, ठीक है। एट the rate का मतलब क्या है, एट the rate का मतलब होता है छोटा। एट the rate का क्या मतलब होता है, छोटा। ठीक है, अब ये ध्यान रखना हमेशा, INEQUALITY के अंदर यदि आपको इधर और का केस लगाना है तो मैं यही आपको बता देता हूं, INEQUALITY के अंदर इधर और के केस लगाने के लिए पहली कंडीशन होती है एलिमेंट सेम होने चाहिए। एलिमेंट सेम होने चाहिए, मतलब जो भी एलिमेंट आ रहा है, जैसे यहाँ पे डी और आर आ रहा है तो दोनों जगह डी और आर होना चाहिए। दूसरे, दोनों कंक्लूजन रॉन्ग होने चाहिए, वो भी यहाँ पे है, दोनों कंक्लूजन इंडिविजुअली रॉन्ग होने चाहिए।
और तीसरी कंडीशन है यहाँ पे कि तीनों तरीके के साइन होने चाहिए। साइन जो होने चाहिए वो तीनों तरीके के होने चाहिए, मतलब ग्रेटर का भी होना चाहिए, लेस का भी होना चाहिए और इक्वल। अगर ये तीनों तरीके के साइन उसमें हैं तभी हम बोलेंगे कि वहां आइदर और का केस लगेगा, अदरवाइज नहीं लगेगा। तो देखो यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ एट the rate की, तो एक काम करो, या तो दोनों को डी आर फॉर्म में कन्वर्ट कर लो या दोनों को आर डी की फॉर्म में कन्वर्ट कर लो। हम एक काम करते हैं, दोनों को आर डी की फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। तो अगर D at the rate R है, एट the rate का मतलब है स्मॉल, यदि डी छोटा है आर से तो आर क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा डी से। यदि डी छोटा है आर से तो आर डी से क्या हो जाएगा, बड़ा, और बड़े को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, डॉलर से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो यहां अगर आप देख रहे हो तो एक जगह तो आर डी से बड़ा है और यहां आर डी से छोटा है, तो बड़े का साइन तो आ गया, छोटे का साइन भी आ गया, लेकिन कहीं पे बराबर का साइन दिख रहा है क्या? इन दोनों कंक्लूजन में कहीं भी बराबर का साइन नहीं दिख रहा, इसलिए यहां आइदर और का केस नहीं आएगा। अगर आपको यहां आइदर और का केस लगाना था तो कुछ इस तरीके से कंक्लूजन होना चाहिए था, जैसे मैंने क्या लिख दिया, R is R dollar D, और दूसरा क्या लिख दिया, आर स्टार डी। तो डॉलर का मतलब हो गया बड़ा और स्टार का मतलब हो गया छोटा, बराबर, मतलब यहाँ बड़े का साइन भी आ गया, छोटे का साइन भी आ गया और बराबर का साइन भी आ गया। यहाँ तक मेरे हिसाब से सबको बात क्लियर होनी चाहिए। क्लियर है? आगे चलें। चलिए, हमें टाइम लग गया दो क्वेश्चन में, हम यहाँ धीरे धीरे चीजें समझ भी रहे हैं, इसलिए हमें थोड़ा सा टाइम लग रहा है। चलिए नेक्स्ट आते हैं। स्टेटमेंट जो हमें दिया हुआ है वो कुछ इस तरीके से है। अब की बार फिर से कनेक्टिविटी बन रही है कि नहीं बन रही? नहीं बन रही। अब की बार केवल इन दोनों में कनेक्टिविटी बन रही है, उसके बाद कनेक्टिविटी नहीं बन रही क्योंकि ई नहीं आ रहा, यहाँ क्या आ रहा है, वी आ रहा है। इसका मतलब यहाँ कनेक्टिविटी क्या हो रही है, ब्रेक हो रही है। बात समझ में आ रही है यहाँ तक सबको? तो अगर यहाँ कनेक्टिविटी ब्रेक हो रही है तो मुझे सबसे पहले कनेक्टिविटी बनानी पड़ेगी। अगर मैं कनेक्टिविटी नहीं बनाता तो मेरा काम नहीं हो पाएगा। चलिए कनेक्टिविटी बनाते हैं क्योंकि मेरे लिए बहुत ज़रूरी है ये चीज़, ठीक है। अच्छा, हमारे पास जो टेबल नहीं है उस टेबल को यहाँ पे उतार लेते हैं क्योंकि मेरे लिए टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है। बिना टेबल के मैं इस क्वेश्चन को नहीं कर सकता। तो चलिए पहले टेबल यहाँ मैं उतार लेता हूँ आपके सामने। ये हमारे पास में इक्वल का साइन आ गया, ये हमारे पास में ग्रेटर का साइन आ गया, ये ग्रेटर इक्वल हो गया, स्मॉल स्मॉल इक्वल हो गया। इसको हमने शायद बोला था डॉलर, इसको डॉलर, तो यहाँ हम लिख देंगे डॉलर और ये हो गया कॉपीराइट। इसको शायद हमने बोला था एट the rate और इसको बोला था स्टार, I think so, check कर लेते हैं। और ये हमारे पास में था परसेंटेज, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन करते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर पहले आप इसको कन्वर्ट कर लो।
धीरे धीरे हम ऐसा भी सीखेंगे, या धीरे धीरे जब आप क्वेश्चन करोगे तो अपने आप सीखते जाओगे कि कन्वर्ट करने की हमेशा जरूरत नहीं पड़ती है, जितनी नीड है उतना क्वेश्चन कर लो। चलो ठीक है, फिर उसी तरीके से हम करते हैं। हम अब इसे कन्वर्ट नहीं कर रहे नहीं कर रहे हम सीधे ऑप्शन नंबर वन पे आते हैं। डब्ल्यू और ई के बीच का रिलेशन पूछा है ना, तो बस डब्ल्यू और ई को ढूंढो। ये देखो डब्ल्यू और ई को जोड़ने वाला है कौन, डब्ल्यू और ई को जोड़ रहा है वी, क्योंकि डब्ल्यू से जुड़ा हुआ है वी और वी से जुड़ा हुआ है ई, तो डब्ल्यू और वी को केवल ये दोनों जोड़ेंगे, मतलब इन दोनों से हमारा काम बन जाएगा। ठीक है, तो इनको बना लेते हैं हम। W क्या है, डॉलर है, डॉलर का मतलब बड़ा है, W बड़ा है V से, और दूसरे में दिया है V copyright है, कॉपीराइट मतलब V copyright मतलब बड़ा बराबर है E से। बात समझ में आ गई। तो यदि आप इस फैमिली को चेक करोगे तो आपको दिखेगा कि एक तरफ बड़ा है और दूसरी तरफ बड़ा बराबर है, मतलब फैमिली सेम है और सेम फैमिली में प्रायोरिटी चलती है। अब मैं एक और चीज आपको बता देता हूँ, जब भी प्रायोरिटी की बात आती है, यहाँ पे बार बार चेक नहीं करेंगे हम दो दो स्टेटमेंट बना करके। जब भी आपके पास में बड़ा और बड़ा बराबर साथ में आए तो उसमें प्रायोरिटी देनी है बड़े को, बड़े बराबर को नहीं। मतलब इसको प्रायोरिटी पहले दी जाएगी इसके ऊपर और इसको प्रायोरिटी पहले दी जाएगी इसके ऊपर। ठीक है, यदि आपके पास ये सिचुएशन है बड़ा बड़ा बराबर और बराबर, ग्रेटर ग्रेटर इक्वल और इक्वल, तो इस सिचुएशन का कंक्लूजन क्या निकल के आएगा, ग्रेटर निकल के आएगा। ठीक है, यदि आपके पास में है बड़ा बराबर और बराबर, मतलब ग्रेटर इक्वल और इक्वल, तो इसका कंक्लूजन क्या निकल के आएगा, ग्रेटर इक्वल। तो इनकी प्रायोरिटी आपको याद रखनी है कि अगर ये सेम फैमिली आ रही है तो फर्स्ट प्रायोरिटी पे ग्रेटर रहेगा, सेकंड प्रायोरिटी पे ग्रेटर इक्वल और थर्ड प्रायोरिटी पे इक्वल। स्मॉल की फैमिली में भी ऐसा होगा, फर्स्ट पे ग्रेट स्मॉल, सेकंड पे स्मॉल इक्वल और थर्ड पे इक्वल। तो यहाँ पे देखो, अगर मैं प्रायोरिटी वाइज चेक करूँ तो डब्ल्यू वी से बड़ा है और वी ई से बड़ा बराबर है, तो इस पूरे कॉम्बिनेशन में आपको दिख रहा होगा बड़ा और बड़ा बराबर में ग्रेटर आपका आंसर होगा। और ग्रेटर रिप्रेजेंट किससे हो रहा है, डॉलर से। और आपको दिख रहा होगा कि जब मैं डब्ल्यू को ग्रेटर देन ई करूंगा फाइनल कंक्लूजन निकाल के, तो ग्रेटर देन का मतलब हो जाएगा डॉलर, और यही तो हमारा आंसर है। तो क्वेश्चन जो कंक्लूजन नंबर वन है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, तो अब देखो हमें ऊपर कंप्लीट चेन बनाने की जरूरत भी नहीं पड़ी, हमने डायरेक्टली ही क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट दे रखा है एच और एट the rate. जब मैं एच एट the rate के साथ ई को कनेक्ट करूंगा तो एच और ई को कनेक्ट करने के लिए मुझे क्या चाहिए, देखो एच को ई के साथ कनेक्ट करने के लिए मुझे बी चाहिए, तो इससे काम बन जाएगा ना मेरा, बिल्कुल बन जाएगा। तो बस देखो इसको डायरेक्टली उतार लो नीचे, H at the rate B हो गया और बी स्टार ई। अब बस इन्हें चेक कर लो। एट the rate का मतलब होता है लेस देन, स्टार का मतलब होता है लेस देन इक्वल्स टू, समझ में I think आपको आ गया होगा। इनका कंक्लूजन क्या होगा, लेस देन, तो एच लेस देन ई और लेस देन को रिप्रेजेंट करते हैं एट the rate से, तो सेकंड वाला क्या हो जाएगा, राइट।
हमारा लगने वाला टाइम कम हो गया ना, क्योंकि हमें एक बार चीज़ों को क्लियर करना पड़ता है माइंड में, उसके बाद हम धीरे धीरे क्वेश्चंस को करना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, थर्ड वाले पे आते हैं। क्या दिया हुआ है, H at the rate V। जब H at the rate V दिया हुआ है तो H से V जाना है, H से हम E तक तो आ गए ना, अब बस E और V का रिलेशन और देख लो। तो ये थोड़ा सा रिलेशन जो है हमें समझना पड़ेगा, क्योंकि ये E से V का नहीं, V से E का रिलेशन है। तो V copyright, copyright का मतलब बड़ा बराबर, इसका मतलब V बड़ा बराबर है E से, तो E क्या हो जाएगा, E छोटा बराबर हो जाएगा V से, मतलब सिंबल की फॉर्म में यदि हम करेंगे तो E star V हो जाएगा। इतना तो आपको समझ में आता ही होगा मेरे हिसाब से। तो E star V। अब आप जरा चेक करोगे तो यहाँ अभी भी हमने देखा था कि यहाँ पे स्मॉल का साइन आ रहा है एट the rate से, स्टार से लेस देन इक्वल्स टू, और यहाँ पे भी लेस देन, तो इनका कंक्लूजन तो यही बनेगा ना, क्योंकि इन तीनों में फर्स्ट प्रायोरिटी किसकी है, स्मॉल की है। जब भी आएंगे ये दोनों तो उसमें इसको पहले प्रायोरिटी दी जाएगी, तो आंसर तो सेम ही रहेगा, तो आंसर सेम रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं W से B का। तो W से E का रिलेशन तो मुझे यहाँ तक दिख रहा है, W से E तो मैंने अभी अभी निकाला था कि W से E में W बड़ा है E से, निकाला था ना। अब E से B पे और चल चलो, तो देखो W से E में W greater than E है, और E और B के बीच का रिलेशन ये बता रहा है स्टार से। स्टार का मतलब हो गया कि B जो है, B जो है वो स्टार मतलब छोटा बराबर है E से, B जो है वो छोटा बराबर है E से। तो यदि B E से छोटा बराबर है तो इसका मतलब हो गया E B से बड़ा बराबर होगा। सही बात है, मैंने एलिमेंट जब चेंज किए, जब मैं किसी से छोटा हूं तो सामने वाला मेरे से बड़ा होगा, तो यदि B E से छोटा बराबर है तो E B से बड़ा बराबर होगा, और बड़ा बराबर को रिप्रेजेंट करते हैं कॉपीराइट से। तो E copyright क्या हो जाएगा, B, तो E copyright B हो जाएगा, या फिर इसको डायरेक्टली लिख लो E बड़ा बराबर हो जाएगा B से। समझ में आ रहा है वापस से, इनमें फर्स्ट प्रायोरिटी किसकी, ग्रेटर की, तो W greater B, और ग्रेटर को रिप्रेजेंट डॉलर से करते हैं, तो ग्रेटर को अगर रिप्रेजेंट डॉलर से करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ वाला भी राइट हो जाएगा। यहाँ तक मेरे हिसाब से किसी को भी समस्या नहीं आनी चाहिए, यहाँ तक क्लियर है। ग्रेटर को रिप्रेजेंट डॉलर से करते हैं तो इसका मतलब चारों ही कंक्लूजन मेरे सही हो गए, और यदि मेरे चारों कंक्लूजन सही हो गए तो मैं आंसर लगाऊंगा all first second third and fourth. यहाँ तक क्लियर है सबको? तो बचा हुए ये जो दो क्वेश्चन है ये आप खुद से करोगे, मैं आपको दिखा देता हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ऊपर से टेबल उतार लेना, और ये दोनों क्वेश्चन आपको करने हैं। तीन मैंने करा दिए, ये दो आपको करने हैं। इनके क्वेश्चनों के आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे विद क्वेश्चन नंबर कि सर चौथे का आंसर ये आया था, पांचवे का आंसर ये आया था। यहाँ तक मेरे हिसाब से किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए।
क्लियर है? चलिए फिर इस डी आई इस वाले इनइक्वलिटी से आगे बढ़ते हैं। इस इनइक्वलिटी के बाद एक और इनइक्वलिटी हमारे सामने है। ये थोड़ी सी अलग तरह की इनइक्वलिटी है, थोड़ी सी अलग तरह की इनइक्वलिटी है। क्यों? क्वेश्चन के कंसेप्ट वही है, क्वेश्चन के कंसेप्ट वही है, बस जब आप टेबल बनाने या बैठोगे ना तो थोड़ा सा आपको समझ में आएगा कि हाँ यार ये थोड़ी सी अलग है। हर जगह सेम रिदम से क्वेश्चन नहीं करना होता है, थोड़ा सा क्वेश्चन का पैटर्न देखना होता है कि एग्जामिनर ने क्या कंडीशन हमें दी है, उसी के अकॉर्डिंग काम करना होता है। ये टेबल तो भरते ही पहले हमें बना लेनी है सबसे पहले। अब देखिए यहाँ पे ए डॉलर बी का मतलब क्या है? ए is not small. तो यदि ए बी से छोटा नहीं है तो ए बी से बड़ा बराबर होगा, और बड़े बराबर का जो सिंबल है वो क्या है? बड़े बराबर का सिंबल है डॉलर। ये तो हमने भिड़ते ही पहले लिख दिया, इतना समझ में आता है। चलिए तो सेकंड पे आते हैं। सेकंड कह रहा है ए स्टार बी। जब सेकंड कह रहा है ए स्टार बी तो ए स्टार बी का मतलब है A is greater than B. Difference समझ में आ गया? वहां पे नॉट चल रहे थे सारे, यहाँ केवल एक नॉट वाला है, बाकी सारे वैसे ये जो है पॉजिटिव है। इसको नॉट वाला मत ले लेना, नहीं तो आपकी टेबल ही गलत बन जाएगी। उसने केवल कंफ्यूज करने के लिए एक नॉट का दिया है, एक पॉजिटिव वाला दिया है, फिर एक नॉट का दिया है, एक पॉजिटिव का दिया है, फिर एक नॉट का दिया है, अल्टरनेट पॉजिटिव नेगेटिव दिए हैं उसने आपको। तो यहाँ ध्यान रखना कि जब आप ए स्टार बी बोल रहे हो तो इसका क्या मतलब है कि ए बड़ा है बी से, तो यहाँ पे इसका यही मतलब है कि ए बी से बड़ा है। तो बड़े का सिंबल क्या आ गया? स्टार आ गया। ठीक है, यदि मैं थर्ड की बात करूं तो ए हैश बी, तो ए हैश बी का मतलब है कि A is not greater B, इसका मतलब ए बी से बड़ा नहीं है, और अगर ए बी से बड़ा नहीं है तो या तो ए बी से छोटा होगा या ए बी के बराबर होगा। तो ये छोटे इक्वल का सिंबल क्या आ गया? हैश। थोड़ा सा पॉजिटिवली काम करना पड़ेगा। चौथा ए परसेंटेज बी, जब आप बोलोगे ए परसेंटेज बी तो ए परसेंटेज बी का मतलब होगा A is smaller than B, और जब A is smaller than B positively बोल रहा है तो इसका मतलब ए छोटा ही है बी से, उल्टा करने की जरूरत नहीं है। ए स्मॉलर देन बी, छोटा और छोटे का सिंबल क्या है? परसेंटेज। यहां तक मेरे हिसाब से सबको क्लियर होना चाहिए। पांचवे पे आते हैं A at the rate B, तो A at the rate B का मतलब है A is neither small nor greater, मतलब ना तो ए ई बी से बड़ा है ना छोटा है, मतलब ए बी के क्या है? बराबर है। तो बराबर का सिंबल क्या आ गया? At the rate. और अब अगर ये टेबल बन चुकी है तो मेरे हिसाब से आप क्वेश्चन कर लेंगे। तो मैं फटाक से आपको दो क्वेश्चन इसके करके दिखा देता हूँ जल्दी से कि दो क्वेश्चन क्या क्या है। पहला क्वेश्चन देखो, एम से लेके डी जाना है तो एम से लेके टी गए, टी से लेके डी आ गए। तो जब मैं बनाऊंगा इसको तो क्या बनाऊंगा? एम स्टार टी बना दूंगा, और डी परसेंटेज, परसेंटेज का मतलब होता है स्मॉल, तो जब मैं इसको उल्टा करूंगा तो टी ग्रेटर देन डी लिखूंगा और ग्रेटर का साइन होता है स्टार, तो दोबारा से स्टार आ गया। और आपको यहाँ समझ में आना चाहिए कि ये भी ग्रेटर ये भी ग्रेटर, तो एम डी से ग्रेटर हो जाएगा, इसका मतलब स्टार हो जाएगा, मतलब आंसर सही हो जाएगा।
बात समझ में आ रही है? इससे भी स्पीड तेज रखनी है हमें, लेकिन इतनी तो कम से कम होनी चाहिए। जब मैं T से K की बात करूंगा तो T से K में D से लेकर के यदि को K को कंसीडर करना है तो कर सकते हैं, नहीं तो पहले इसको उल्टा कर लो जो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। T बड़ा है D से और D hash, hash का मतलब है छोटा बराबर, तो T D छोटा बराबर है K से, इसका मतलब दोनों फैमिली के साइन आ गए, कंपेयर नहीं कर सकते, आंसर गलत हो गया। बात क्लियर है? तो इसका जब मैं आंसर लिखूंगा तो क्या लिखूंगा, ओनली फर्स्ट is true या ओनली फर्स्ट is follow, ठीक है, और कुछ नहीं होगा इसका आंसर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर यदि मैं बात करूंगा तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर F से लेके V पे जाना है, तो यदि मेरे को F से V पे जाना है तो पहले F से R पे आना होगा, R से J पे आना होगा और J से V आना है, लेकिन ये उल्टा हो रहा है तो V से J कर लो। जब मैं V से J करूंगा तो V, अगर V percent V percent J से छोटा है तो J V से क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। एट the rate मतलब मेरे पास में बराबर होता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता इस वाले स्टेटमेंट से। आर डॉलर है तो डॉलर का मतलब ये हो गया मेरे पास में, डॉलर का मतलब ग्रेटर देन इक्वल्स टू, तो R greater than equals to J is greater than V, इसका मतलब are is greater than, या फिर F से बोला है ना तो F is greater than V, क्यों? क्योंकि R और F तो एक ही है तो इसकी जगह मैं F लिख सकता हूँ, और अगर F is greater than है तो F greater than के लिए स्टार का साइन आ गया, मतलब ये सही हो गया। यहां तक क्वेश्चन क्लियर है। चलिए आगे चलते हैं। आर से लेके वी, यदि मुझे आर से वी जाना है तो केवल इन दोनों को देखना है। तो आर डॉलर आ रहा है, तो आर यदि डॉलर आ रहा है तो आर से जे, जे से वी, यही वाली सिचुएशन बन गई। अब की बार एफ हटा दो, अब की बार एफ हटाओगे तो आंसर तो वही आएगा, R greater than greater than आएगा तो अभी भी स्टार ही आएगा, तो आंसर क्या आ गया, सेकंड भी राइट। तो आंसर क्या हो जाएगा, both first and second conclusion are true, both first and second conclusion are true. Clear? तो ये बचे हुए तीन क्वेश्चन अगेन आपको सॉल्व करने हैं। नाइन और टेन के स्क्रीनशॉट ले लो या आप सॉल्व खुद से कर लो, पॉज करके कर लो, ठीक है। मैंने ये शो कर दिए हैं नाइन और टेन, उसके एट और नाइन, और ये आपके पास में आ गया टेंथ नंबर का क्वेश्चन, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको खुद से करने हैं, ठीक है, एज अ प्रैक्टिस। चलिए उसके बाद आते हैं हम आगे। अब देखिए सिंपल वाली फॉर्म में आ गए, हमने कोडेड फॉर्म सॉल्व कर लिए। कोडेड फॉर्म अगर हमने सॉल्व कर लिया तो मतलब अब हमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। इसलिए मैंने स्मॉल ये वाले जो क्वेश्चन थे जो सिंपली चल रहे थे वो बाद में रखे, क्योंकि अगर आपने पहले दिमाग पे जोर डाल लिया तो बाद में आने वाली चीज़ें इजी लग लग जाएंगी। अब देखो यहाँ क्या है, सिंपल फॉर्म है, अब की बार तो कोडिंग भी नहीं दे रखी, सीधे सीधे सिंबॉलिक फॉर्म में, साइन की फॉर्म में हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, तो अब तो आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगना चाहिए। क्या करोगे, एल ग्रेटर देन एम है और एम एन है, एन पी है, सीधे सीधे स्लीज बना लो ना, L greater L greater than M greater than N greater than P, खत्म। जब इस सिचुएशन में करोगे तो एल पी से बड़ा है, यस, एल से लेकर के पी के बीच में सब ग्रेटर है तो एल पी से बड़ा है, यस राइट हो गया आंसर। एम पी से बड़ा है, यस, एम और पी के बीच में सब बड़े हैं इसलिए M is greater than P, right हो गया, यस, खत्म क्वेश्चन और बोथ राइट।
इतना टाइम लगना चाहिए आपको क्वेश्चन करने में, इससे ज़्यादा नहीं लगना चाहिए। और आपके एग्जाम में इस लेवल के क्वेश्चन आएंगे, उसके भी आ सकते हैं लेकिन उसके बारे में हम कंफर्म नहीं है, केवल एक आइडिया लगा रहे हैं ना कि I B P S question paper set कर रहा है तो पेपर थोड़ा टफ आ सकता है, इसलिए वो कैटेगरी भी हमने करी, लेकिन आएंगे इस कैटेगरी के जहां तक चांसेस हैं। ठीक है, सेकंड भी I think आपको समझ में आ जाना चाहिए क्योंकि यहाँ पे भी एक सेम सीरीज बन जाएगी, क्या, B A greater than B equals to H greater than G. ठीक है, ए ग्रेटर देन जी है, यस, ग्रेटर इक्वल ग्रेटर में ग्रेटर को ही प्रायोरिटी देते हैं, तो ए ग्रेटर जी क्या हो गया, राइट हो गया। ए ग्रेटर एच, बिल्कुल ए और एच के बीच में भी ग्रेटर इक्वल है, ग्रेटर को प्रायोरिटी देंगे तो ए ग्रेटर एच आ गया, यस राइट हो गया। आंसर क्या आ जाएगा, both first and second are right. यहां तक क्लियर है सबको? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं फटाफट से, बहुत टाइम हमने लगा लिया यहाँ पे। ये क्वेश्चन आप मेरे हिसाब से खुद कर सकते हैं, ठीक है, इसके अंदर आप सेम नहीं बना सकते इसलिए बनाने की कोशिश भी मत करना, मैं करके बता देता हूँ। एच ग्रेटर देन I दिया है तो एच और आई को कौन जोड़ रहा है, मेरे हिसाब से तो एच और आई को जे जोड़ रहा है, जो सबसे छोटा जोड़ता है उसको लेते हैं, बड़ा फॉर्म नहीं करना हमें। एच और आई को जे जोड़ रहा है तो एच छोटा है जे से और आई जे से छोटा बराबर है तो जे आई से क्या होगा, बड़ा बराबर, अपोजिट साइन आ गए, गलत हो जाएगा। आई और एफ, आई से किसको जोड़ रहे हैं, जे को जोड़ रहे हैं, और जे से एफ पे यदि मुझे जाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, जे से एच पे जाना पड़ेगा। तो ये आई तो ऑलरेडी है मेरे पास में, एच तक भी हूं और एच से एफ पे जाऊंगा तो ये देखो एफ एच से छोटा है तो ये ऐसे आ जाएगा। और ये भी क्यों गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे भी अपोजिट साइन आ रहे हैं। तो मेरे हिसाब से यहाँ तक की कंडीशन आपको क्लियर होगी कि इसका आंसर आएगा neither first nor second. Clear है सबको? चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे हम बात कर लेते हैं। आप कर सकते हो मेरे हिसाब से, खुद से ट्राई कर लेना इस कैटेगरी के क्वेश्चन को। दो क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ, खुद से कर लेना, बहुत ईजी है, डायरेक्टली दिए हुए हैं, इसमें तो कॉमा भी नहीं, फर्स्ट वाले में तो कॉमा भी नहीं है आपके पास में और सेकंड वाले में है, तो ये आप खुद से कर लेना। ठीक है, चलिए आगे आते हैं। आगे भी सेम कैटेगरी के क्वेश्चन है, मेरे हिसाब से इजीली कर पाएंगे इन क्वेश्चंस को। ठीक है, दोनों क्वेश्चन आपको ही ट्राई करने हैं, मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं ऑलरेडी आपको एक पैटर्न बता चुका हूँ क्वेश्चन करने का, तो ये क्वेश्चन भी आपको करने हैं। मैं ये पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप इजीली इनको सॉल्व कर सकते हैं देख करके। ये पूरी पूरी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। चलिए विद सॉल्यूशन, तो आप चेक भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास में ये क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं, मेरे को नहीं लगता कि अब कोई दिक्कत आएगी, खुद से ही ट्राई करोगे तभी बनेंगे। ठीक है, ये सारे की सारी कैटेगरी जब खुद से ट्राई करोगे तभी बनेगी। यहाँ तीन का रिलेशन दिया है एक जगह और एक जगह दो का दिया है, तो इसको मैं एक बार बना के दिखा देता हूँ आपको। इसकी कंडीशन कैसे बनेगी, A equal B, B is less than equal to C, और ए किससे छोटा बड़ा है, ए आर से बड़ा है, तो ये पूरा डायग्राम ऐसे बन जाएगा। और ये सेम डायरेक्शन फ्लो दिख रहा है, यहाँ पे छोटा यहाँ पे भी छोटा बराबर इक्वल। ठीक है, तो पहले एक देखो सेकंड दिया हुआ है आर लेस देन सी, तो बिल्कुल डेफिनेट सी बात है आर लेस देन सी, सही हो गया। बी ग्रेटर देन are, तो बी और आर के बीच में आप देख रहे हो लेस का साइन है, तो जब मैं आर से बी लिखूंगा तो आर छोटा है बी से, और जब आर बी से छोटा है तो बी आर से क्या होगा, बड़ा, बोथ राइट।
कर सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं, ये भी आप कर सकते हैं इजीली, कोडिंग फॉर्म में जा रहा हूँ, I think so आप कर लोगे, और पीडीएफ में प्रोवाइड करूंगा। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। यहाँ तक क्लियर है? ये सारे के सारे क्वेश्चन आप पीडीएफ में सॉल्व कर लेंगे, मैं पूरा की पूरा पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। इसका एक बार मैं आपको डायग्राम देख के बताता हूँ, इसमें कुछ नया तो नहीं दिया उसने कहीं, ये हम एक बार चेक कर लेते हैं। देखो इसमें सारे ही नाइदर की फॉर्म में दिए हैं, दिख रहा है आपको? एक्स वाई से not small, neither greater nor equal, neither small nor equal, not greater, neither greater nor small, ठीक है। तो ये आप कर सकते हो खुद से। एक कैटेगरी के क्वेश्चन मैं आपको और बता देता हूँ, देखो टाइम वैसे हमारे पास कम है लेकिन फिर भी मैं बताता हूँ। एक कैटेगरी के क्वेश्चन क्या होंगे हमारे पास में, जब आप होंगे तो कभी कभी मिसिंग वाले क्वेश्चन आ जाते हैं। मिसिंग वाले क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं मैं बता देता हूँ आपको। देखो मिसिंग वाले जब हमारे पास में क्वेश्चन आएंगे तो वो कुछ ऐसे आते हैं, जैसे वो आपको ये दे देगा ए ग्रेटर देन बी, यहाँ क्वेश्चन लिख देते हैं, A greater than B greater than equals to C less than D equals to E, यहाँ तक आ गया। उसके बाद में ब्लैंक, ठीक है, F greater than D G less than equals to H और ग्रेटर देन I, ये उसने एक सीरीज दे दी है और यहाँ लगा दिया क्वेश्चन मार्क, या एक से जगह ज्यादा भी लगा सकता है। अब उसने क्या बोला कि इस सीरीज के लिए क्वेश्चन मार्क की वैल्यू ज्ञात करो, पता करो यदि, यदि क्या कंडीशन दी है, यदि D जो है वो G से बड़ा है, ये डेफिनेट ट्रू है, D जो है वो G से बड़ा है, और दूसरा आपको दिया हुआ है कि C जो है या फिर D जो है वो G से बराबर आ, बड़ा है, या फिर दूसरा आपको दिया है, हाँ एक ही कंडीशन दी है, अभी एक ही ले लो, इस क्वेश्चन के लिए केवल एक ही कंडीशन बन पा रही है, D जो है वो G से बड़ा है। तो देखो इस सिचुएशन के अंदर आप G से D से लेकर के G तक का क्राइटेरिया देखोगे बस, आपको बाकी सीरीज से कोई मतलब नहीं है। D और G के बीच में आपको ग्रेटर बनाना है और ग्रेटर बनाने वाले एलिमेंट यहाँ मौजूद है, एक ग्रेटर है ये इसको बना देगा। बस ये ध्यान रखना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह लेस देन और लेस देन इक्वल्स टू नहीं आना चाहिए, क्योंकि अगर ये आ गए तो ये अपोजिट साइन हो जाएंगे और फिर रिलेशन नहीं बन पाएगा, जबकि उसने साफ साफ कहा है कि डेफिनेट फॉर्म में डी ग्रेटर देन है जी से। तो यहाँ क्या क्या आ सकता है, यहाँ तीन चीजें आ सकती हैं, बराबर भी आ सकता है, बड़ा बराबर भी आ सकता है मतलब ग्रेटर इक्वल भी आ सकता है और ग्रेटर भी आ सकता है, तीनों में से कुछ भी आ सकता है। तो यदि आपको सपोज ऑप्शन नंबर वन दिया है इक्वल, दूसरा ऑप्शन दिया है ग्रेटर इक्वल, तीसरा ऑप्शन दिया है बोथ फर्स्ट एंड सेकंड, चौथा ऑप्शन दिया है नन ऑफ these, ठीक है। तो और पांचवा ऑप्शन दिया है लेस देन, तो इस कंडीशन के अंदर आप क्या लगाओगे, थर्ड, क्योंकि इसके अंदर इक्वल से भी काम चल जाएगा और ग्रेटर इक्वल से भी काम चलाएगा, क्योंकि इसको बड़ा बनाने वाला, ग्रेटर बनाने वाला एलिमेंट ऑलरेडी यहाँ मौजूद है। यहां तक क्लियर है। तो ये कुछ कैटेगरी के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। एक पीडीएफ में आपको ये दे दूंगा और एक पीडीएफ और मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा INEQUALITY की, जिसके क्वेश्चन अगर आप सॉल्व कर लोगे तो वो सफिशिएंट रहेगा आपके लिए, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही। Thank you so much. अगर क्लास अच्छी लगे तो प्लीज़ उसे लाइक जरूर किया कीजिए, ठीक है, उसे शेयर जरूर किया कीजिए, क्योंकि ये हमारे मोटिवेशन के लिए ज़रूरी है। आपको पता है कि कैसे टाइम निकाल के मैं आपकी दो दो लेक्चर्स ले रहा हूँ, ठीक है। आपको थोड़ा लगना चाहिए, it's okay, कोई दिक्कत नहीं है, हमें हमारे पास टाइम कम है इसलिए हम पूरा सिलेबस करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। बाकी हमारे चैनल selection mentor को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much, have a good day.